ओम शांति। एक पाँच दो हज़ार तेईस की मुरली है। मुख्य रूप से बाबा ने कहा, तुम बच्चे इतने तकदीरवान बनते हो जो कभी किसी प्रकार की चोट नहीं लग सकती, निरोगी काया बन जाती है। उन्हें सदा सलामत कहेंगे जो उठते बैठते बाप की याद में रहते हैं। बाबा ने कहा, अपनी उन्नति के लिए अमृत बेले उठ बाप को याद करो। सवेरे का समय कमाई के लिए बहुत अच्छा होता है। आगे कहा, बुद्धि योग से सच्ची यात्रा करनी है, विनाशी धन के पीछे अपनी तकदीर नहीं गंवानी है, सच्ची कमाई करनी है। तन मन धन से पूरा फिलंथ्रोपिस्ट अर्थात महादानी बनना है। अपना सब कुछ 21 जन्मों के लिए इंश्योर कर देना है। अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से। बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, अपनी उन्नति के लिए अमृत बेले उठ बाप को याद करो। सवेरे का समय कमाई के लिए बहुत अच्छा है। प्रश्न है, सदा सलामत रहने का आधार क्या है? सदा सलामत किसे कहेंगे? उत्तर, बाप की श्रीमत ही सदा सलामत बनाती है। कभी भी कोई दुख और तकलीफ नहीं होगी। तुम बच्चे इतने तकदीरवान बनते हो जो कभी किसी प्रकार की चोट नहीं लग सकती, निरोगी काया बन जाएगी। तुम अपनी तकदीर की महिमा गाते रहो। जो उठते बैठते बाप की याद में रहते हैं वो है तकदीरवान बच्चे, उन्हें ही सदा सलामत कहेंगे। गीत है रात के राही। ओम शांति। मीठे मीठे पुरुषार्थी बच्चे इस गीत का अर्थ तो स्वयं जानते होंगे। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार जो यात्रा पर उपस्थित है वह ही यथार्थ अर्थ समझ सकते हैं। अब यह यात्रा है रात की और जिस्मानी यात्राएं होती है दिन की। अमरनाथ बद्रीनाथ पर जाते हैं तो दिन को सफ़र अर्थात मुसाफिरी कर रात को सो जाते हैं, और तुम बच्चों की मुसाफिरी है रात की। दिन में तो तुमको शरीर निर्वाह अर्थ काम करना पड़ता है, नौकरी पर जाते हैं और माताएं घर संभालती है। सबसे ज़्यादा उन्नति रात को होती है, जबकि सब मनुष्य सोए हुए होते हैं। तुम्हारी उस समय बड़ी अच्छी यात्रा हो सकती है। भक्त लोग भी सवेरे अमृत बेले याद में रहते हैं। बच्चे अपनी उन्नति करना चाहते हो तो बाप राय देते हैं, नींद को जीतने वाले बनो। पाँच हजार वर्ष पहले भी कहा था, भल सवेरे सो जाओ, कहावत है, सवेरे सोना सवेरे उठना, यह गुण मनुष्यों को बड़ा बनाता है। बरोबर, तुम कितने साहूकार बनते हो, जो कभी तुमको पैसे की परवाह नहीं रहती। तुमको 21 जन्मों के लिए वर्षा मिल जाता है शिवालय में। यहाँ तो तुम जन्म बाई जन्म पुरुषार्थ करते हो और अभी का तुम्हारा पुरुषार्थ 21 जन्मों का बन जाता है। वंडर है ना? ऐसा कोई भी पुरुषार्थ कराने वाला है नहीं। अविनाशी बाप अविनाशी पुरुषार्थ कराते हैं। यहाँ तो पैसे के लिए क्या नहीं करते हैं। बाप बच्चों को, बच्चे बाप को भी मार डालते हैं। तुम्हें अब अविनाशी बाप से अविनाशी वर्षा लेना है, तो अविनाशी बाप और वर्षे को याद करना है, और कोई तकलीफ नहीं। सिर्फ दो अक्षर है, इसको महामंत्र कहा जाता है। बस यह दो अक्षर याद करने से तुमको राज तिलक मिल जाता है। अब इस याद में है बल, जितना जो याद करेंगे, योग और ज्ञान, शास्त्रों आदि के ज्ञान की यहाँ बात नहीं। दो अक्षर याद करने के लिए कहते हैं तो फुर्सत नहीं रहती है। कह देते हैं हम याद नहीं कर सकते, घड़ी घड़ी भूल जाते हैं, दो अक्षर की यात्रा नहीं कर सकते। तुम लोग गीत, कविता, डायलॉग बनाते हो, याद करते हो। वास्तव में इन सब की यहाँ दरकार नहीं है। यहाँ तो चुप रहना है। क्या तुम बीज और झाड़ को नहीं समझ सकते हो? बीज को हाथ में लेने से ही सारा झाड़ सामने आ जाएगा। इसमें चार युग और चार वर्ण है। यह सब बुद्धि में लाना देरी नहीं लगती है। सेकंड में स्वर्ग की बादशाही मिल जाती है। सिर्फ याद में रहना है। सेकंड में साक्षात्कार कराया जाता है। उस समय जैसे स्वर्ग व कृष्णपुरी में है। सिर्फ दो बातें याद करनी है, एक तो बाप की याद, दूसरा यह नॉलेज बहुत ऊंच है मनुष्य से देवता बनने की। देवताएं तो पवित्र होते हैं। नॉलेज हमेशा ब्रह्मचर्य में पढ़ी जाती है। जब पढ़कर घर संभालने लायक बने तब बाद में शादी करनी होती है। अपने घर वालों को क्रिएटर संभालेंगे, इसलिए अपनी कमाई चाहिए ना, तो ब्रह्मचर्य में कमाई होती है। आजकल तो धन के भूखे हो गए हैं।
थोड़ी आमदनी हुई, फिर दूसरा कोर्स करते हैं। अब बाप कहते हैं, बच्चों, यह कोर्स बहुत सहज है। सिर्फ श्रीमत पर रात को जागकर प्रैक्टिस करो। रात को बुद्धि की यात्रा करना बहुत सहज है और मदद भी बहुत मिलेगी। दो तीन बजे अमृत बेला कहा जाता है। सवेरे उठकर स्वदर्शन चक्र फिराना है। यह बुद्धि का काम है। बाप का फरमान है, निरंतर मुझे याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होते जाएंगे, नहीं तो तुम सजनियों को कैसे ले जाएंगे। तुम सजनियां हो पतित, सबके पंख टूटे हुए हैं। अब सिर्फ याद करो तो पवित्र बन जाएंगे। सवेरे उठने का प्रयत्न करो। दिन में तो याद ना भी ठहरे, रात को पुरुषार्थ करना सहज है और मदद भी बहुत मिलेगी। मुख्य है याद। तुम जानते हो हम आत्मा हैं, हमको परम पिता परमात्मा पढ़ा रहे हैं, उनसे पढ़ना है। वो बाप भी है, उनका बनना है। तुम जानते हो हम आत्माएं आकर शिव बाबा से मिली है। आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल, जीव आत्माएं आकर बाप से मिलती है, तो ज़रूर परमात्मा को भी जीव आत्मा बनना पड़े। वो तो सुप्रीम आत्मा है। आत्मा परमात्मा का रूप एक ही है, जैसे स्टार्स चमकते हैं। आत्मा में चौरासी जन्मों का पाठ भरा हुआ है। बाप कहते हैं, मैं भी एक्टर हूँ, मैं भी ड्रामा के बंधन में बंधा हुआ हूँ। यह दुनिया नहीं जानती कि कल्प कल्प संगम युग के सिवाय कब आ नहीं सकता हूँ। आफतें आदि तो बहुत आती रहती है। बाप कहते हैं, मैं आता ही तब हूँ जब सब पतित बन जाते हैं। मैं ही नई दुनिया का रचयिता हूँ, आता ही पतित दुनिया में हूँ। पतित पहले आत्मा बनती है। आत्मा जानती है हम पहले पावन थे, अब पतित बने हैं। यह शिक्षा तुमको ही मिलती है। टीचर के सामने जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको ही शिक्षा मिलती है। तुमको यह शिक्षा पहले पहले मिलती है। इन पांच विकारों को जीतो, योग अग्नि से विकर्मों को भस्म करो। इस विष ने ही तुमको कब्र दाखिल कर दिया है। इसको पॉइजन कहा जाता है। ज्ञान अमृत से तुम पवित्र बन जाते हो। बाप और वर्षे को याद करना है तो बहुत सहज। कई बच्चियां कहती है, बाबा धारणा नहीं होती, बड़ी बहनों मुआफिक समझा नहीं सकते हैं। बाप कहते हैं, बच्चे यह तो हरेक के कर्म का हिसाब किताब है।
कोई तो 25-30 वर्ष रहते हुए भी धारणा नहीं कर सकते हैं। तुम आत्माओं का तो बाप परमात्मा है, वो स्वर्ग का रचयिता है। बाप स्वर्ग का वर्षा देने ही आए हैं। तुम बाप को तो याद करो। बच्चों को भी होशियार करना है। तुम बच्चों को पहले रहम करना चाहिए अपने बच्चों पर। तुम बच्चे समझते हो, हम इस समय अपने मोस्ट वेलावेट परम पिता परमात्मा के सम्मुख बैठे हैं। कल्प पहले भी हमने निराकार बाप से बेहद का वर्षा स्वर्ग का लिया था। बाप कहते हैं, मुझे भी इस शरीर का लोन लेना पड़ता है, किराए पर बैठे हैं। अपना ना होने से ज़रूर किराए से ही लेंगे। यह रथ है जिसमें कल्प कल्प रथी बनते हैं। रथ में रथी देख रहे हैं ना। आगे तो गीता पढ़ने से कुछ भी समझ में नहीं आता था। कहाँ वो अर्जुन और घोड़े का रथ बैठ दिखाया है। तुम्हारा बाप रथी है। बच्चों को कहते हैं, मुझ बाप को याद करो, फिर चाट रखो। ऐसा साजन जो 21 जन्म सुख देते, उनको क्यों नहीं याद करेंगे? परंतु यह है गुप्त। अब बाप कहते हैं, अपने को आत्मा निश्चय कर फिर बाप की श्रीमत पर चलना है। इसमें ही माया बड़ा हैरान करती है। वो भी कम उस्ताद नहीं है, अच्छे अच्छे बच्चों को भी जीत लेती है। बाबा स्वर्ग का मालिक बनावे और माया चंडाल के जन्म में ले जावे, क्योंकि श्रीमत छोड़ देते हैं। यहाँ बच्चे जानते हैं हमको भगवान पढ़ाते हैं। तुम गॉडली स्टूडेंट हो ना, भल दूसरा भी कोर्स उठाते फिर भी टीचर को याद करेंगे। बाप कहते हैं भल गृहस्थ व्यवहार में रहो, परंतु सदा सुखी बनने के लिए साथ में दूसरा कोर्स उठाओ। मैं तुम्हें अथाह धन देता हूँ जो तुम 21 जन्म कभी दुख नहीं देखेंगे। तुम्हारे जैसा अक्लमंद सृष्टि भर में कोई नहीं होता। प्रेसिडेंट आदि की कितनी महिमा करते हैं, परंतु तुम मोस्ट वंडरफुल इनकॉग्निटो बड़ी अथॉरिटी हो। तुम्हारे जैसा नॉलेजफुल इस दुनिया में कोई हो नहीं सकता। अब तुम बच्चे जानते हो, भारत को हम स्वर्ग बनाए इक्कीस जन्मों के लिए स्वर्ग का मालिक बन रहे हैं। जगदम्बा को कितनी बड़ी प्राप्ति है, वह भी यही महामंत्र देती है कि शिव बाबा को याद करो। बाप सम्मुख कहते हैं, लाडले बच्चे मुझे याद करो, यह यात्रा भूलो मत, टाइम वेस्ट ना करो, यह बहुत भारी कमाई है। बुद्धि योग वहाँ लग जाना चाहिए। हम शिव बाबा के सम्मुख है, बाप के घर आए हैं।
अभी तो तुम हरिद्वार में बैठे हो, हरि परमात्मा खुद बैठे हैं, वहाँ तो पानी है। यह सच्चा सच्चा हरि का द्वार है। हर हर यानी दुख हरने वाला। यहाँ वो दुख हरता सुख करता तुम्हारे सामने बैठा है। भक्त लोग जाकर गंगा के किनारे बैठते हैं, समझते हैं गंगा का तट हो, गंगा जल मुख में हो। जब कोई मरते हैं तो गंगा जल पिलाते हैं। अब गंगा पतित पावन ही नहीं है, पतित पावन है ही शिव बाबा। हर एक को याद उस शिव बाबा को करना है तो अंतमति सो गति हो जाएगी। ऐसे नहीं पिछाड़ी में कोई बैठ कहेंगे शिव बाबा को याद करो। अंत में आप ही शिव बाबा की याद में शरीर छोड़ना है। अब हमको शिव बाबा के पास जाना है मुक्ति धाम। सतयुग को जीवन मुक्ति धाम कहा जाता है। धाम रहने के स्थान को कहा जाता है। निर्वाण धाम में निराकार आत्माएं ब्रह्म तत्व में रहती है। अब तुम आकर हरि के घर में बैठे हो। दुख हरने वाला एक ही है। अब तुम बच्चों को शिव बाबा और उनका स्वीट होम याद आएगा। बाबा आए हैं अपने घर ले चलने। अब शिव बाबा के स्वीट होम को याद करना है। यहाँ तो कोई स्वीट है नहीं। अब बाप बच्चों को कहते हैं बेहद की राजाई लेनी है तो रात को जाकर यात्रा करो। मैं आता ही हूँ घोर अंधियारी रात में। ब्रह्मा की रात पूरी हो दिन होना है। मैं आता हूँ बेहद की रात और बेहद दिन के संगम पर। तो तुम भी रात में नींद को जीत याद करने का अभ्यास करो। दो तीन बजे के समय को ब्रह्म मुहूर्त कहा जाता है। बाप शिक्षा देते हैं ब्रह्मा द्वारा, रात को जागकर मुझे याद करो तो फिर पक्के हो जाएंगे। माया बहुत सताएगी, फिर भी मेहनत करो। इसमें मेहनत सारी बुद्धि की है। उठते बैठते चलते याद में रहना है। बाप कहते हैं थक मत जाना रात के राही, रात को बहुत मजा आएगा, फिर वो नशा दिन में भी चलेगा। एक तो बाप को याद करो और अपनी तकदीर की महिमा करो। और सबकी तकदीरें फूटी हुई है, तुम्हारी तकदीर अब जग रही है, औरों की सो रही है। जिनका बुद्धि योग इस समय धन कमाने में रहता है उनकी तकदीर सोई हुई समझो। सच्ची तकदीर तुम्हारी जग रही है। पेट कोई जास्ती थोड़े ही खाता है।
भील लोग क्या खाते हैं? मिर्ची और मकाई, चने का आटा मिलाए रोटी खा लेते हैं। यहाँ तो तुमको सब कुछ मिलता है। तुमको बहुत साधारण रहना है, ना बहुत साहूकारी ना बहुत गरीबी। अब बाप कहते हैं, हे लाडले बच्चे, मुझे याद करो, मैं तुमको नैनों पर बैठाए ले चलता हूँ। मेरे नूरे रत्नों, नूरे चश्म बच्चों को हमेशा प्यार किया जाता है। श्रीमत पर चलने से सदा सलामत रहेंगे। सदा सलामत का अर्थ भी बड़ा भारी है। तुमको चोट नहीं लगेगी, कोई तकलीफ नहीं होगी। इतना तुमको सदा सलामत बनाता हूँ। निरोगी काया रहेगी, ना काल की ताकत है। अगर अच्छी रीति याद करेंगे तो मदद मिलेगी। जिन्होंने कल्प पहले पुरुषार्थ कर अपनी प्रारब्ध बनाई है, साक्षी हो देख रहे हैं, यह अपने को इंश्योर करते हैं। बाबा भक्ति मार्ग में भी इंश्योर मैग्नेट है। ईश्वर अर्थ निकालते हैं, गरीबों को गुप्त दान देते हैं। कोई को शादी करानी होती है तो गुप्त दे आते हैं। गुप्त दान का फल भी ऐसा मिलता है। शो करने से उनकी ताकत आधी हो जाती है। मैग्नेट बाप को कहते हैं। तुम इंश्योर करते हो, जो जैसा अपने को इंश्योर करते हैं वैसा फल मिलता है। पाप करते हैं तो उसका दंड मिल जाता है, पुण्य का फल अच्छा मिलता है। वो होते हैं हद के फिलैंथ्रोपिस्ट। कमाई में से आठ आना चार आना भी निकालते रहते हैं। अब तो तुमको कंप्लीट फिलैंथ्रोपिस्ट बनना है, फुल इंश्योर कर देना है। देखो, मम्मा ने सिर्फ तन और मन इंश्योर किया, कन्याओं के पास तो धन होता ही नहीं, उन्हों को यह ख्याल नहीं रखना है। वो फिर तन मन से सेवा कर रही है, इसलिए कन्याएं बहुत प्यारी लगती है। कन्याएं नंबर वन में आ जाती है। बाबा अधर कुमार था, हाँ कोई कुमार निकलते हैं, स्वयंवर रच पवित्र रह दिखाते हैं, तो अहो सौभाग्य, सरेंडर भी पूरा हो, वो बहुत अच्छा पद पा सकते हैं। बाबा समझाते हैं, कर्मों का भोग भी सारा यहाँ चुकतू करना है। मम्मा बाबा को भी कर्म का भोग भोगना पड़ता है। रहा हुआ हिसाब किताब यहाँ ही निकलेगा। ऐसे नहीं ईश्वर का बना हूँ फिर रक्षा क्यों नहीं करते? नहीं, कर्म भोग तो जरूर यहाँ ही चुकतू करना है।
अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते और हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते बाबा नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार, पहला, बुद्धि योग से सच्ची यात्रा करनी है। विनाशी धन के पीछे अपनी तकदीर नहीं गंवानी है, सच्ची कमाई करनी है। दूसरा, तन मन धन से पूरा फिलैंथ्रोपिस्ट बनना है, अपना सब कुछ 21 जन्मों के लिए इंश्योर कर देना है। वरदान है दिव्य बुद्धि के बल द्वारा परमात्मा टचिंग का अनुभव करने वाला मास्टर सर्वशक्तिवान भव। दिव्य बुद्धि के बल द्वारा परमात्मा टचिंग का अनुभव करने वाला मास्टर सर्वशक्तिवान भव। विस्तार है, दिव्य बुद्धि को बुद्धि बल कहा जाता है। इस बुद्धि बल द्वारा ही बाप से सर्वशक्तियां कैच कर मास्टर सर्वशक्तिवान बनते हो। जैसे साइंस बुद्धि बल है, लेकिन वो संसारी बुद्धि है, इसलिए इस संसार के प्रति, प्रकृति के प्रति ही सोच सकते हैं। आपके पास दिव्य बुद्धि का बल है जो परमात्मा प्राप्ति की अनुभूति कराता है। दिव्य बुद्धि द्वारा हर कर्म में परमात्मा प्योर टचिंग का अनुभव कर सफलता का अनुभव कर सकते हो। दिव्य बुद्धि के बल से माया के वार को हार खिला सकते हो। स्लोगन है, मास्टर ज्ञान सूर्य बन, सर्व को ज्ञान की लाइट माइट देने वाले ही सच्चे सेवाधारी है। अच्छा, इस मास की सभी मुरलियाँ ईश्वरीय महावाक्य निराकार परमात्मा शिव ने ब्रह्मा मुख कमल से अपने ब्रह्मा बत्सों अर्थात ब्रह्मा कुमार एवं ब्रह्मा कुमारियों के सम्मुख 18 एक 1969 से पहले उच्चारण की थी। यह केवल Brahma Kumaris की अधिकृत टीचर बहनों द्वारा नियमित बीके विद्यार्थियों को सुनाने के लिए है। अच्छा, ओम शांति।